नमस्कार बच्चों, आज हम करेंगे NCERT दसवीं की टेंथ की क्लास की एक्सरसाइज 1.2 के सम। ठीक है बच्चों, तो शुरू करते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर वन है एक्सप्रेस ईच नंबर। ठीक है बच्चों, हमने एक जो हर एक नंबर है जो हमें दिए हुए हैं उसको product of its prime factor में रिप्रेजेंट करना है बच्चों। प्राइम फैक्टर मतलब प्राइम नंबर, जैसे मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था प्राइम नंबर, अगर किसी ने नहीं देखी तो मैं उसका लिंक नीचे डाल दूंगा, वो जाके पूरे नंबर सिस्टम पर ये देख सकता है। ठीक है, तो प्राइम नंबर वो होते हैं जो अपने ही टेबल में और वन के टेबल में आते हैं, उसके अलावा और किसी से डिवाइड नहीं होते बच्चों। ठीक है बच्चों, तो हमने उनके फैक्टर बनाने हैं। तो हमारा पहला जो मैंने वन फोर्टी, ठीक है बच्चों, हमने वन फोर्टी के प्राइम फैक्टर बनाने हैं। तो हम क्या करेंगे बच्चों, जैसे बहुत से बच्चे जानते भी होंगे कि प्राइम फैक्टर कैसे बनते हैं, फिर भी मैं बता देता हूँ। हम ऐसे बना लेंगे बच्चों। तो सबसे पहले छोटा प्राइम नंबर कौन सा है, दो। तो सबसे पहले हम किससे डिवाइड करेंगे, दो से। जी आ गया सेवनटीन, दो से फिर डिवाइड करेंगे तो जी आ जाएगा थर्टी फाइव। ऐसे ही बच्चों हम करते जाएंगे। अब जब दो दो से नहीं होगा, तीन से नहीं होगा, तो हम किससे डिवाइड करेंगे, फाइव से। तब जी आ गया सेवन, सेवन अपने आप में एक प्राइम नंबर है तो ये हो जाएगा वन बच्चों। तो हम लिखेंगे कैसे, तो हम ऐसे लिखेंगे one forty is equal to two, दो बारी two into two multiply five multiply seven बच्चों। तो इसको हम हमेशा ही पावर में डिनोट करेंगे, तो ये आ जाएगा दो कितनी बारी है बच्चों, दो बारी, तो दो की पावर दो, फाइव वन बारी है तो लिखने की ज़रूरत नहीं है, वन लिखना चाहे तो आप लिख सकते हैं बच्चों। तो ये आपके प्राइम फैक्टर बन गए वन फोर्टी के। बहुत ही सिंपल है बच्चों, बहुत ही आसान है। अगला करते हैं वन फिफ्टी सिक्स। ठीक है बच्चों, तो हमारा जो दूसरा नंबर है वो है वन फिफ्टी सिक्स। इसको भी बिल्कुल वैसे ही करना है जैसे हमने वन फोर्टी का किया था। तो हम यहाँ लिख लेंगे वन फिफ्टी सिक्स। इसके हम क्या बनाएंगे बच्चों, प्राइम फैक्टर। तो जो वन फिफ्टी सिक्स है सबसे पहले किससे जाएगा, दो से, क्योंकि इवन नंबर है, तो ये आ जाएगा सेवेंटी एट। फिर दो से जाएगा तो ये आ जाएगा थर्टी थर्टी नाइन। अब और नंबर आ गया, और नंबर दो से नहीं जाएगा, तो हम अगला प्राइम नंबर ट्राई करेंगे जो कि है थ्री। ठीक है, थ्री से बच्चों जब हम डिवाइड करेंगे ये आ जाएगा थर्टीन। थर्टीन खुद में एक प्राइम नंबर है तो थर्टीन वन सा थर्टीन। तो इसको हम कैसे लिखेंगे, two multiply two multiply three multiply thirteen. तो इसको वैसे ही पावर में डिनोट करेंगे, दो की पावर दो हो जाएगी बच्चों, थ्री की पावर कितनी है वन, और थर्टीन की पावर कितनी है वन। तो ये वन फिफ्टी सिक्स के प्राइम फैक्टर बन गए बच्चों। तो जो अगला नंबर है हमारा वो है थ्री एट टू फाइव बच्चों। ठीक है, तो हम थ्री एट टू फाइव के फैक्टर बनाएंगे बच्चों, जो कि है थ्री एट टू फाइव। ठीक है बच्चों, तो बिल्कुल वैसे ही करना है जैसे हमने पिछले सम में किया है।
तो ऐसे हम बना लेंगे क्रॉस। तो थ्री एट टू फाइव है जो बच्चों, जो टू से नहीं जाएगा क्योंकि ये प्राइम नंबर है, तो हम किससे ट्राई करेंगे अब से थ्री से। थ्री से डिवाइड करना हो जाएगा वन, थ्री टू दा सिक्स, आंसर आएगा सेवन, टू टू हो जाएगा फाइव बच्चों, ठीक है। तो अब फिर से ये किससे ट्राई करेंगे, थ्री से, three four the twelve, three to the six, three five the fifteen बच्चों। तो अब ये थ्री से नहीं जाएगा तो हम किससे ट्राई करेंगे, फाइव से, क्योंकि इसका लास्ट डिजिट फाइव है, तो जाएगा एट एंड फाइव। फिर फाइव से डिवाइड करेंगे बच्चों तो ये आ जाएगा हमारे पास सेवनटीन। सेवनटीन खुद में ही एक प्राइम नंबर है, तो सेवेंटी और किसी नंबर से नहीं डिवाइड होगा, तो ये सेवेंटी से डिवाइड होगा, तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा बच्चों, वन। तो हम बिल्कुल वैसे ही लिखेंगे जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में लिखा, तो इसको लिखेंगे three multiply three multiply five multiply five और मल्टीप्लाई सेवनटीन। तो इसको पावरों में लिखेंगे तो ये आएगा थ्री की पावर दो, फाइव भी टू टाइम्स है तो फाइव की पावर दो आ जाएगी बच्चों, सेवेंटी वन टाइम्स है तो सेवनटीन की पावर वन। इस तरह ये आपके क्या बन जाएंगे बच्चों, prime factor three eight two five के प्राइम फैक्टर बन जाएंगे बच्चों, ठीक है। कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है, ऐसे ही आपको करते जाना है। तो चलो हम अगला नंबर देखते हैं जो कि है five zero zero five, five double zero five. तो इसको बिल्कुल बच्चों वैसे ही कई बच्चों को परेशानी होती है, तो कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं, बच्चों को थोड़ी सी कैलकुलेशन पर ही ध्यान देना है। तो इसका लास्ट डिजिट फाइव है तो हम किससे डिवाइड करेंगे बच्चों, फाइव से जाएगा वन ज़ीरो ज़ीरो वन, ठीक है बच्चों। फिर ये सेवन से जाएगा क्योंकि फाइव से डिवाइड नहीं होता, और फाइव के बाद कौन सा, तो ये आ जाएगा one forty three, one forty three thirteen से जाएगा, तो ये आ जाएगा बच्चों आपका, सॉरी इलेवन से जाएगा ये, ठीक है बच्चों। तो ये आएगा वन थ्री, अब थर्टीन खुद में एक प्राइम नंबर है तो थर्टीन वन सा थर्टीन, तो इसको कैसे लिखेंगे, five multiply seven multiply eleven multiply thirteen, तो ये आपका प्राइम फैक्टर बन जाएंगे बच्चों फाइव जीरो जीरो फाइव के। जो लास्ट में है हमारा बच्चों, ठीक है, वो है सेवन फोर टू नाइन, तो वो क्या है seven four two and nine. तो इसके भी हम वैसे भी प्राइम फैक्टर बनाएंगे बच्चों क्रॉस में, तो हम क्रॉस टेबल बना लेंगे, ठीक है। जो सेवन टू फोर ना से टू से डिवाइड होता है बच्चों, ना थ्री से, ना फाइव से, सेवन से, इलेवन से। जो सबसे पहला नंबर कौन सा है जिससे ये डिवाइड होगा वो है seventeen, seven four the sixty eight, seven three the fifty one, तो सेवन सिक्सटीन आ जाएगा बच्चों। तो इसके बाद सेवेंटी से डिवाइड होना बंद हो जाएगा। अब इसको नाइनटीन से डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा nine two the thirty eight, nine three the fifty seven, twenty three है जो खुद में एक प्राइम नंबर है, तो प्राइम नंबर खुद से ही डिवाइड होते हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा बच्चों वन। तो इसके प्राइम नंबर कौन से हो गए बच्चों, seventeen multiply nineteen multiply twenty three, तो ये इसके प्राइम फैक्टर बन जाएंगे।
बहुत ही ज़्यादा ईजी है बच्चों, कुछ ज़्यादा नहीं, आपको प्रैक्टिस चाहिए, थोड़ी कैलकुलेशन आपकी परफेक्ट होनी चाहिए। ठीक है बच्चों, तो ये पहला पार्ट हो गया। चलो अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है find the LCM and HCF of the following pair of integers and verify. हमको वेरीफाई भी करना है बच्चों, हमने ये वेरीफाई करना है LCF and HCF is equal to product of two numbers. ये फॉर्मूला भी है बच्चों, आपको वैसे ही याद भी रखना है। तो हम पहला क्वेश्चन करते हैं जो हमें दो नंबर दिए हुए हैं, ट्वेंटी सिक्स एंड नाइन्टी वन। ठीक है बच्चों, सबसे पहले हम इनके प्राइम फैक्टर बनाएंगे। तो ट्वेंटी सिक्स के हम जो प्राइम फैक्टर बनाएंगे बच्चों, ये इवन नंबर है तो किससे डिवाइड होगा, दो से, तो ये आ जाएगा थर्टीन। थर्टीन खुद में ही प्राइम नंबर है तो इसको जब डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा वन। ऐसे ही बच्चों हम नाइन्टी वन के बनाएंगे। नाइन्टी वन को आप टू थ्री किसी से डिवाइड करेंगे तो ये जाएगा सेवन से, तो यहाँ आ जाएगा थर्टीन। थर्टीन को थर्टीन से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा वन। तो हम इसको लिखेंगे कैसे बच्चों, हम इसको लिखेंगे ट्वेंटी सिक्स किसके फैक्टर है, टू इंटू थर्टीन के, और नाइन्टी वन जो है वो किसका फैक्टर है, सेवन एंड थर्टीन के। ठीक है बच्चों, अब हमें क्या फाइंड करना है, H C F and L C M. तो सबसे पहले हम एच सी एफ, मैं फार्मूला लिख देता हूँ बच्चों, आपको है ना पता होना चाहिए कैसे। तो एच सी एफ जब भी हम लिखेंगे बच्चों तो हम सबसे पहले लिखेंगे कॉमन फैक्टर। क्या लिखेंगे, कॉमन फैक्टर्स। जितने भी हमारे पास ये है इनके कॉमन फैक्टर बनेंगे। जैसे इसमें थर्टीन हमारा कॉमन है, यहाँ भी है और यहाँ भी है, ठीक है। और उनकी जो पावर लिखेंगे बच्चों, इसकी पावर होगी लोएस्ट। कौन सी पावर होगी, लोएस्ट। जैसे इसी सम में हम जब एच सी एफ निकालेंगे बच्चों तो इन दोनों में कॉमन फैक्टर कौन सा है, थर्टीन। ठीक है, और थर्टीन की पावर कितनी है, यहाँ भी वन है और यहाँ भी वन है, तो थर्टीन की पावर वन, तो हमारा एच सी एफ आ जाएगा थर्टीन। ऐसे ही बच्चों ये फैक्ट फार्मूला आपने याद रखना है बच्चों, ठीक है। ऐसे ही हमारा आ जाएगा L C M. L C M में हमने क्या लिखना है बच्चों, ऑल फैक्टर लिखना है। क्या फैक्टर लिखना है, ऑल, कॉमन हो चाहे ना हो बच्चों, ठीक है, ऑल फैक्टर्स लिखने हैं। जैसे इसमें हमने सिर्फ कौन से लिखे थे, कॉमन फैक्टर, बट इसमें कौन से लिखने हैं, ऑल। जो एल सी एम है तो हम हाईएस्ट पावर लेंगे या ग्रेटेस्ट पावर लेंगे, ठीक है बच्चों, हाईएस्ट या ग्रेटेस्ट पावर होगी। जैसे इन दोनों में हमारे फैक्टर कौन से है, एक हमारा फैक्टर दो है, एक थर्टीन है, एक सेवन है, एक थर्टीन है बच्चों, ठीक है। तो हम ये वाले लिखेंगे। तो हमारे पास कौन से फैक्टर, एक दो है, एक थर्टीन है, एक सेवन है। रिपीट नहीं करेंगे बच्चों, उसकी हम हाईएस्ट पावर लेंगे। दो की हाईएस्ट पावर इन दोनों में कौन सी है, दो की हाईएस्ट पावर वन है, थर्टीन की हाईएस्ट पावर वन है और सेवन की भी हाईएस्ट पावर वन है। तो ये हमारा जो है फोर्टीन मल्टीप्लाई थर्टीन, ठीक है बच्चों। तो इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे, जिन दोनों की मल्टीप्लाई फोर्टीन हो जाएगी, तो ये आएगा वन एटी टू। ये हमारा एलसीएम आ गया बच्चों, और हमारा एचसीएफ कितना आया था थर्टीन। उसके बाद उन्होंने हमें कहा है वेरीफाई करने के लिए, तो वेरीफाई क्या करना है हमें LCF into HCF product of two number. तो हम जहाँ करेंगे वो क्या है, LCM into HCF is equal to A cross A cross B क्या है बच्चों, प्रोडक्ट है नंबर्स का, प्रोडक्ट ऑफ नंबर्स, ठीक है। तो इसको हमने ऐसे लिखना है। तो हमारा एलसीएम आया था बच्चों वन एटी टू, हमारा एचसीएफ आया था थर्टीन, और हमारे जो दो नंबर उन्होंने दिए हुए हैं, एक ट्वेंटी सिक्स जिसका हम एलसीएम निकाल और एचसीएफ निकाल रहे थे, दूसरा है नाइन्टी वन। इन दोनों को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों तो हमारा आंसर आएगा टू थ्री सिक्स सिक्स। इनको भी मल्टीप्लाई करने से कितना होगा टू थ्री सिक्स सिक्स। तो हमारा ये दोनों इक्वल आ गए, तो हमारा ये वेरीफाई। अगर आपके ये दोनों आंसर इक्वल नहीं आ रहे, इसका मतलब जो आपका एचसीएम की वैल्यू गलत है या एलसीएम की, या दोनों की वैल्यू गलत है बच्चों, ठीक है। तो इसका आपने ध्यान रखना है बच्चों, ठीक है। तो हम चलते हैं अगला क्वेश्चन की तरफ, वो है five hundred ten and ninety two. ये भी बिल्कुल ऐसा ही करना है बच्चों, इसमें कोई करने की बात नहीं। तो अगला क्वेश्चन हम देखते हैं बच्चों। तो अगले हमारे दो जो है नंबर है वो है five hundred ten and ninety two बच्चों, ठीक है। तो हम ऐसे ही बनाएंगे, पहले फाइव हंड्रेड टेन के प्राइम फैक्टर बनाएंगे बच्चों। तो सबसे पहले ये किससे आएगा, इवन नंबर है तो टू से आसानी से चला जाएगा, तो ये आएगा टू फिफ्टी फाइव। से नीचे फिर थ्री से ट्राई करेंगे तो ट्वेंटी फोर और आ जाएगा, तो फाइव से ट्राई करेंगे, ठीक है बच्चों, तो ये आ जाएगा सेवनटीन। सेवनटीन प्राइम नंबर है तो सेवनटीन वन सा सेवनटीन, ठीक है। और दूसरा जो नंबर हमारे पास है वो नाइन्टी टू, नाइन्टी टू को टू से डिवाइड करेंगे बच्चों तो हमारे पास आ जाएगा फोर सिक्स, और फिर टू से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा ट्वेंटी थ्री। ट्वेंटी थ्री खुद में ही प्राइम नंबर है, को डिवाइड करके कितना आ जाएगा बच्चों, वन आ जाएगा, ठीक है। फिर वैसे ही लिखना है हमने फैक्टर्स में, तो ये आएगा two multiply three multiply five multiply seventeen, और नाइन्टी टू के हमारे फैक्टर आएंगे बच्चों, वो आएगा टू की पावर टू और ट्वेंटी थ्री बच्चों, ठीक है। ये हमारे प्राइम फैक्टर बन गए। अब हमने एच सी एफ फाइंड करना है सबसे पहले बच्चों, एच सी एफ, ठीक है। जैसे मैंने बताया था एच सी एफ में हम कौन सा नंबर लिखते हैं, कॉमन। तो यहाँ पे कॉमन कौन सा है, एक दो कॉमन, इसके अलावा और कोई नंबर कॉमन नहीं, तो कॉमन नंबर कौन सा है, दो। और उसकी कौन सी पावर लिखेंगे बच्चों, लोएस्ट। यहाँ दो की पावर एक है, यहाँ दो की पावर दो, तो इसमें छोटी कौन सी है, वन, तो दो की पावर वन। तो हमारा एलसीएम कितना आएगा बच्चों, एच सी एफ कितना आएगा बच्चों, दो। तो अब लिखेंगे आगे एल सी M. L C M है ऑल फैक्टर लिखेंगे। ऑल फैक्टर मतलब जो जो भी है हमारे पास, एक दो है, थ्री भी है, फाइव भी है, सेवनटीन भी है। उसके बाद नाइन्टी टू में टू आते हैं, टू हम लिख चुके हैं तो रिपीट नहीं करेंगे बच्चों। उसके बाद कौन सा नंबर है हमारे पास, ट्वेंटी थ्री। अब टू की पावर इसमें हम ग्रेटेस्ट पावर लेंगे, दो की पावर कौन सी बड़ी है बच्चों, दो। थ्री की पावर वन ही है, फाइव की पावर भी वन है, सेवनटीन की पावर वन है, ट्वेंटी थ्री की पावर भी वन है। ठीक है बच्चों, तो इन सबको जब हम मल्टीप्लाई करें एट फोर्टी तो ये आ जाएगा two three four six zero. ये हमारा बच्चों एलसीएम आ जाएगा। और ये किसकी वैल्यू थी हमारे एच सी एफ की। ठीक है, तो हम वैसे वेरीफाई करेंगे जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में किया था। H C F multiply L C M is equal to product of two numbers A cross B. तो एच सी एफ हमारा है दो बच्चों, एल सी एम की वैल्यू आई two three four six zero. और हमारा जो फर्स्ट नंबर था वो था फाइव हंड्रेड टेन और दूसरा नंबर था नाइन्टी टू। इसको दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो जो बच्चों वो आ जाएगा वो टू नाइन सिक्स फोर। इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा four six nine two zero. ये दोनों नंबर इक्वल आ गए बच्चों, तो इसका मतलब हमारा ये वेरीफाई हो गया बच्चों। ठीक है, तो कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं है बच्चों, आसानी से आप करेंगे तो हो जाएगा। ठीक है बच्चों, ऐसे ही हमारा अगला क्वेश्चन है, उसमें हमारे जो आगे के नंबर है बच्चों वो है three three six and fifty four. ठीक है बच्चों, इनके हम फैक्टर बनाएंगे वैसे ही थ्री थ्री सिक्स, इसको हम डिवाइड करेंगे सबसे पहले दो से। ठीक है, तो आएगा वन सिक्सटी एट, फिर दो से डिवाइड करेंगे तो बच्चों ये आएगा एट्टी फोर, फिर दो से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा फोर्टी टू, फिर दो से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा बच्चों ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन दो से डिवाइड होगा तो ये किससे होगा थ्री से, थ्री से डिवाइड करने पे कितना आएगा सेवन, सेवन खुद में प्राइम नंबर है तो कितना आ जाएगा बच्चों वन। ठीक है, तो दूसरा नंबर है हमारे पास फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर को टू से डिवाइड करेंगे तो बच्चों जो आएगा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन को थ्री से डिवाइड करेंगे तो ये कितना है नाइन, फिर थ्री से डिवाइड करेंगे थ्री तो ये कितना आ जाएगा वन। तो इसको हम पावरों में बच्चों डिनोट करेंगे सबसे पहले। ठीक है, तो मैं पेज इंसर्ट कर लेता हूँ। तो जो हमारे पास आएगा जो थ्री थ्री सिक्स के हमारे पास फैक्टर बने हैं बच्चों वो है टू कितनी टाइम्स आया हमारे पास four times, three one times, seven one time. उसके बाद फिफ्टी फोर में क्या आया था बच्चों, दो कितनी बार आया था एक बार, और थ्री कितनी बार रिपीट हुआ थ्री टाइम्स। तो वही फिर वैसे ही हम एच सी एफ फाइंड करेंगे बच्चों। एच सी एफ में क्या लिखें कॉमन फैक्टर, इसमें कॉमन हमारे पास क्या है एक दो है और एक तीन है बच्चों, एक दो है और एक तीन है। दो की छोटी पावर कौन सी होगी बच्चों? वन। इनमें से वन और थ्री की छोटी पावर कौन सी है? वन। तो हमारे पास आंसर आएगा टू इंटू थ्री कितना आ जाएगा? सिक्स। ऐसे ही हमने एलसीएम निकालना है बच्चों। एलसीएम में सभी फैक्टर लिखेंगे, हमारे पास टू भी है, थ्री भी है, सेवन भी है, टू थ्री रिपीट हो रहे नहीं। इसमें दो की बड़ी पावर लिखेंगे। दो की बड़ी पावर कौन सी है बच्चों? फोर। थ्री की बड़ी पावर कौन सी है? थ्री। सेवन की कौन सी है? वन। दो की लिखें तो एक सिक्सटीन, तीन की कितनी आएगी? ट्वेंटी सेवन, और ये कितना आ जाएगा बच्चों? सेवन। इन सबको जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो तुम्हारा एलसीएम आएगा थ्री ज़ीरो टू फोर बच्चों। ये हमारा एच सी एफ था और ये हमारा एलसीएम आ जाएगा बच्चों, ठीक है। तो हम वेरीफाई करेंगे H C F multiply L C M is equal to A multiply B. तो बच्चों हमारा एच सी एफ आया था सिक्स, हमारा एल सी एम आया है बच्चों थ्री ज़ीरो टू फोर, और हमारे ए जो हमें दिया हुआ है नंबर, फर्स्ट नंबर वो है थ्री थ्री सिक्स और दूसरा नंबर दिया हुआ है हमें फिफ्टी फोर बच्चों। तो जब हम इनकी मल्टीप्लाई करेंगे तो जाएगा one eight one four four. तो राइट साइड में भी कितना आएगा? One eight one four four. तो ये दोनों इक्वल आए हैं बच्चों, तो हमारा ये रिलेशन भी वेरीफाई हो गया है एंड ये हमारे आंसर्स आ गए हैं। बिल्कुल ऐसे ही करना है बच्चों, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा, ठीक है बच्चों। तो चलो हम बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है find the LCM and HCF of the following integers by applying the prime factorization method. तो बिल्कुल वैसे ही करना है बच्चों जैसे हमने पिछले क्वेश्चन किया है, लेकिन वहाँ दो टर्म्स थी और यहाँ तीन टर्म्स है। सबसे पहले हम इसका करेंगे, तो सबसे पहले ट्वेल्व के प्राइम फैक्टर बनाएंगे, जो आएगा दो, सिक्स आ जाएगा, फिर दो से डिवाइड करेंगे थ्री आ जाएगा, थ्री से डिवाइड करेंगे तो बच्चों कितना आ जाएगा? वन। ऐसे ही हम फिर फिफ्टीन के प्राइम फैक्टर बनाएंगे बच्चों। फिफ्टीन के जब प्राइम फैक्टर बनाएंगे तो थ्री से जाएगा कितना आ जाएगा? फाइव, फाइव से जाएगा तो कितना आ जाएगा? वन। ऐसे हम ट्वेंटी वन के बनाएंगे, सबसे पहले थ्री से जाएगा तो कितना आ जाएगा? सेवन, सेवन से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा बच्चों? वन, ठीक है। तो फिर वैसे ही हम इसके प्राइम फैक्टर में लिखेंगे, ट्वेल्व को हम लिखेंगे बच्चों दो की पावर दो और थ्री की पावर वन। फिफ्टीन को हम क्या लिखेंगे बच्चों? थ्री की पावर वन और फाइव की पावर वन। ऐसे हम ट्वेंटी वन को लिखेंगे बच्चों थ्री की पावर वन, सेवन की पावर वन। तो जब हम एच सी एफ निकालेंगे बच्चों, जैसा मैंने पहले बताया एच सी एफ में हम कौन से नंबर लिखते हैं? कॉमन। और यहाँ पे कॉमन क्या है हमारे पास?
थ्री, और थ्री की बड़ी पावर, छोटी पावर लिखेंगे, छोटी पावर वन ही है हमारे पास, तो हमारा एच सी एफ कितना आ जाएगा बच्चों, थ्री। और हम एल सी एम निकालेंगे। एल सी एम बच्चों सारे फैक्टर लिखने हैं, सारे फैक्टर कौन से हमारे पास, टू है, थ्री है, एक फाइव है और एक सेवन। टू की बड़ी पावर कौन सी है बच्चों, दो, थ्री की बड़ी पावर कौन सी है, वन, सेवन की वन और फाइव की भी वन बच्चों। तो हमारे पास ये बन जाएगा बच्चों four multiply three multiply five multiply seven, इन सबको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास आएगा फोर। तो ये हमारा एलसीएम आ गया और ये हमारा एचसीएफ आ गया। ठीक है बच्चों, तो ज़्यादा मुश्किल नहीं है। ऐसे ही बच्चों मैं एक दूसरा सम निकाल देता हूँ, ये वाला, और तीसरा सम आप खुद करके देखिए। ठीक है, अगर ना हो तो मुझे बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, और अगर हो जाए, आपसे सॉल्व हो जाए, जो कि मुझे लगता है आसानी से हो जाएगा, तो मुझे उसका रिप्लाई भी, आंसर भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें। तो हमारे पास है seventeen, twenty three and nine twenty nine. ठीक है बच्चों, तो सबसे पहला हमारा नंबर है सेवनटीन। सेवनटीन खुद में प्राइम नंबर है जैसे, ठीक है बच्चों, हमारे पास कौन से नंबर है, seventeen, twenty three and twenty nine. ठीक है बच्चों, सेवनटीन जाएगा, सेवनटीन वन सा सेवनटीन, ट्वेंटी थ्री को डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी थ्री से जाएगा, वो भी प्राइम नंबर है, और ट्वेंटी नाइन को डिवाइड करेंगे बच्चों तो ट्वेंटी नाइन से ही जाएगा वो भी। तो सेवनटीन को लिखेंगे seventeen into one, twenty three को लिखेंगे ट्वेंटी थ्री इंटू वन, और ट्वेंटी नाइन को लिखेंगे बच्चों हम ट्वेंटी नाइन इंटू वन। तो सबसे पहले एच सी एफ निकालेंगे बच्चों, एच सी एफ कॉमन है तो हमारे पास कॉमन क्या आया वन, और एल सी एम बच्चों जब निकालेंगे, एल सी एम सारे फैक्टर आएंगे, सेवनटीन आ जाएगा, ट्वेंटी थ्री आ जाएगा और ट्वेंटी नाइन आ जाएगा। तो इसको जब हम मल्टीप्लाई करेंगे सभी नंबर्स को, ट्वेंटी थ्री, सेवेंटी और ट्वेंटी नाइन को, तो हमारे पास आएगा one one three three nine बच्चों। ठीक है, एक बात और याद रखना है, अगर H C F, H C F हमेशा ही प्राइम नंबर्स का, अगर सारे प्राइम नंबर्स है तो हमेशा एच सी एफ कितना आएगा बच्चों, वन। ठीक है, और जब हम एल सी एम निकालेंगे प्राइम नंबर्स का, ठीक है, तो वो आएगा प्रोडक्ट ऑफ नंबर्स। ठीक है, जो भी हमें नंबर्स दिए हुए हैं तो उनका प्रोडक्ट कर दो तो वो क्या आ जाएगा बच्चों, एलसीएम आ जाएगा, अगर तीनों ही नंबर प्राइम नंबर दिए हुए। तो अगला क्वेश्चन बच्चों आप खुद करके देखिएगा, इसके बिल्कुल ऐसे फैक्टर बनाइएगा तो मुझे बताइएगा। तो चलो अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बच्चों, जो कि क्वेश्चन नंबर फोर, उसमें हमें दिया है एच सी एफ दिया हुआ है बच्चों दो नंबर का, थ्री जीरो सिक्स और सिक्स फाइव सेवन का एच सी एफ हमें वैल्यू कितनी दी हुई है नाइन। हमें क्या फाइंड करना है बच्चों, एल सी एम।
जैसे हमने पहले क्वेश्चन में बच्चों एक फार्मूला यूज़ किया था, मैं फिर से लिख देता हूँ, वो है H C F multiply L C M is equal to product of numbers, product of numbers यानी H C F multiply L C M. Product of numbers क्या है, एक एक ले, यानी इसमें जो ए थ्री जीरो सिक्स है वो ए हो गया और ये six seven five six five seven है वो बी हो गया। और एच सी एफ की वैल्यू हमारे पास कितनी है बच्चों, नाइन, तो उसकी वैल्यू पुट करेंगे, एल सी एम हमें निकालना है, ए की वैल्यू है थ्री जीरो सिक्स और बी की वैल्यू है सिक्स फाइव सेवन है बच्चों, ठीक है। तो हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा एल सी एम इक्वल टू आ जाएगा बच्चों हमारा three zero six multiply six five seven और नाइन नीचे आ जाएगा, नाइन से ये कट हो जाएगा बच्चों, nine three the twenty seven, nine four the thirty six, तो हमारे पास बचेगा three four into six five seven. इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों तो हो जाएगा two two three three eight, तो ये हमारा क्या आ जाएगा बच्चों, एल सी एम आ जाएगा। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। आपको सिर्फ बच्चों इस फॉर्मूले को याद रखना है, ठीक है, तो आपका सम इजीली हो जाएगा बच्चों। चलो चलते हैं अगले सम की तरफ, जो कि है ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों। Check whether six power n can be end with digit zero for any natural number n. हमें किसी भी नेचुरल नंबर के लिए चेक करना है कि जो सिक्स की पावर एन है वो कभी उसके लास्ट डिजिट है जो यूनिट प्लेस है उसमें ज़ीरो आएगा या नहीं। तो एक बात याद रखना है, कोई भी नंबर अगर जीरो से एंड होता है, if any number, any number end with zero, ठीक है बच्चों, it should be divisible by ten. इसका मतलब किसी भी नंबर के पीछे अगर ज़ीरो लगी हुई है जो होगी तो वो किससे डिवाइड होता होगा हमेशा ही दस से। It means अगर वो दस से डिवाइड होता है, it also divides, it also divisible by two and five, तो दो और पाँच से भी डिवाइड होता होगा, क्योंकि दस के जो प्राइम फैक्टर है बच्चों वो कितने हैं, टू एंड फाइव। इसका मतलब ये है कि कोई डिजिट अगर उसका यूनिट प्लेस दस है तो वो दस से डिवाइड होगा, दस से डिवाइड हो रहा है तो इसका मतलब उसके प्राइम फैक्टर में दो भी आना चाहिए और उसके प्राइम फैक्टर में फाइव भी आना चाहिए। तो जबकि प्राइम फैक्टर ऑफ सिक्स की एन के अगर हम प्राइम फैक्टर बनाएं सिक्स की एन के, तो उसके प्राइम फैक्टर आएंगे टू इंटू थ्री की पावर एन, तो इसमें फाइव नहीं है five is not a factor of six raise to n, it means 6n will not end with 6, uh, 6 power n, uh, will not divide, uh, end with 0। ठीक है बच्चों, तो इसका कभी भी यूनिट प्लेस ज़ीरो नहीं आएगा। ठीक है बच्चों, आपको सिर्फ ऐसे ही करना है। तो चलते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ, वो है explain why seven multiply this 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 seven multiply eleven multiply thirteen plus thirteen and seven six five four three two one plus five are composite number. सबसे पहले बच्चों आपको कंपोजिट नंबर पता होना चाहिए। कंपोजिट नंबर वो होते हैं जो प्राइम के अलावा होते हैं, जैसे किसी ना किसी टेबल में आते हैं। जैसे सिंपल बात मैं कहूँ कि प्राइम नंबर वो है जिसके फैक्टर एक से ज़्यादा होते हैं, तो उसको हम कंपोजिट नंबर बोलते हैं। तो सबसे पहले हम चेक करेंगे seven multiply eleven multiply thirteen plus thirteen है बच्चों। तो इसमें से हम कॉमन देखेंगे कौन सी टर्म रिपीट हो रही है, थर्टीन, तो हम थर्टीन को इसे कॉमन निकाल लेंगे। थर्टीन कॉमन निकालने के बाद हमारे पास अंदर बचेगा seven multiply eleven multiply one plus one बच्चों। तो थर्टीन सेवन ये सेवेंटी सेवन प्लस वन, तो ये बन जाएगा बच्चों थर्टीन मल्टीप्लाई सेवेंटी एट। थर्टीन खुद में एक प्राइम नंबर है बच्चों, बट जो ये वाला है इसका फैक्टर एक से ज़्यादा है, तो आपने लिखना है it has more than one factor so it is composite number. अगर थर्टीन अकेला हो, जैसे मैं थर्टीन के वन लिखा होता तो ये कौन सा नंबर होता बच्चों, प्राइम। अब जो सेवेंटी एट है वो वन से ज़्यादा है, तो इसका अपना मतलब ये क्या कौन सा नंबर है, कंपोजिट नंबर है बच्चों। तो अगला चेक करेंगे, ये हमने इसका चेक कर लिया, अब हम दूसरा चेक करेंगे बच्चों। चलो वो कैसे चेक करेंगे वो भी बता देता हूँ, बिल्कुल ऐसा ही है। वो है seven multiply six multiply five multiply four multiply three two one plus five है बच्चों। तो इसमें हमारे पास कॉमन क्या है, फाइव। ठीक है बच्चों, तो हम फाइव कॉमन निकाल लेंगे। जब फाइव कॉमन निकालेंगे तो हमारे पास बचेगा सेवन इंटू सिक्स फाइव, जहाँ था वहाँ वन आ जाएगा, फिर फोर आ जाएगा, फिर थ्री आ जाएगा, फिर two two one plus one आ जाएगा बच्चों। ठीक है, तो यह है फाइव। इन सभी नंबरों की जब हम मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों, जो seven six five four three two one है, तो वो हमारे पास आएगा वन ज़ीरो ज़ीरो एट और प्लस, तो ये आ जाएगा five multiply one zero zero nine, तो ये भी वन से ज़्यादा है, तो अब वही लिखेंगे it has more than one factor, so it is composite number. ठीक है बच्चों, तो ये क्या आ जाएगा हमारा कंपोजिट नंबर। इसका मतलब ये दोनों ही हमारे नंबर है, कौन से नंबर है बच्चों, कंपोजिट नंबर्स है। ठीक है बच्चों, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन। ये स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन है, ध्यान से समझने वाले बच्चों। वो कहते हैं there is a circular path round a sports field. ठीक है बच्चों, सोनिया सर्कुलर पाथ में जहाँ बना देता हूँ, जैसे हमारा ग्राउंड है, ये हमारा सर्कुलर पाथ है। ठीक है बच्चों, ग्राउंड है। सोनिया टेक्स 18 मिनट, तो सोनिया कितना मिनट लेती है बच्चों एक ट्रैक पूरा करने में, 18 मिनट। ठीक है बच्चों, वाइल रवि टेक्स 12 मिनट। ठीक है बच्चों, रवि कितने मिनट लेता है, 12। तो रवि कितने मिनट लेता है, 12 minute. Suppose they both start at the same point and end at the same and go in the same direction. After how many minute will they meet again at starting point? तो क्वेश्चन ऐसे है बच्चों, दोनों यहाँ से दौड़ना स्टार्ट करते हैं रवि और सोनिया, तो यहाँ से वो दौड़ के स्टार्ट होएंगे एक ही डायरेक्शन में, तो दौड़ेंगे। जो रवि है वो सोनिया है, रवि है वो जल्दी सर्कल पूरा कर लेगा, जो सोनिया है उसको थोड़ा टाइम, तो ऐसे ही वो बार बार सर्कल लगाते रहेंगे बच्चों। हमने निकाला मिनिमम टाइम जब वो स्टार्टिंग पॉइंट पे पहली बार इकट्ठा होंगे। ठीक है बच्चों, तो क्या करना है, देखो बच्चों, जैसे मैंने बताया, अगर हमने मैक्सिमम वैल्यू निकालनी हो तो हम एच सी एफ निकालते हैं, अगर हमने मिनिमम वैल्यू निकालनी हो तो हम एल सी एम निकालते हैं। तो यह रेस हो रही है बच्चों, रेस हमेशा ही जो होती है वो होती है मिनिमम टाइम में। ठीक है, हम मिनिमम टाइम निकालेंगे जब वो दोनों स्टार्टिंग पॉइंट पे इकट्ठा होंगे। तो minimum point means minimum time निकालेंगे बच्चों, तो मिनिमम टाइम मीन्स क्या होता है, लोएस्ट, लोएस्ट मतलब क्या होता है, एल सी एम। इसका मतलब हम दोनों नंबरों का क्या निकालेंगे बच्चों, एल सी एम निकालेंगे, और कौन से नंबर का, 18 एंड 12 का। तो वैसे ही हम फैक्टर बनाएंगे बच्चों, 18 के फैक्टर क्या होते हैं, 2 9 3 3 से गया 1, और 12 के बच्चों जब निकालेंगे 2 6 2 3 और 3 से जाएगा तो कितना आ जाएगा बच्चों, 1 आ जाएगा। तो हम वैसे लिखेंगे, 18 को लिखेंगे 2 की पावर 1 3 का स्क्वायर, और 12 को लिखेंगे 2 का स्क्वायर और 3 की पावर 1। तो जब हम एलसीएम निकालेंगे बच्चों तो हम सबसे पहले ऑल फैक्टर लिखेंगे। ऑल फैक्टर में हमारे पास क्या एक 2 है एक, और उनकी बड़ी पावर लिखेंगे। 2 की बड़ी पावर जहाँ 2 है, जहाँ 1 है तो बड़ी पावर कौन सी है, 2। 3 की 2 एंड 1 है तो इनमें से कौन सा बड़ा नंबर है, 2। तो वो आ जाएगा बच्चों 4 मल्टीप्लाई 9। तो जो कितने मिनट बाद वो इकट्ठा होंगे उस स्टार्टिंग पॉइंट पे, वो आंसर आ जाएगा हमारा 36 पॉइंट। तो ये हमारा आंसर आ जाएगा बच्चों। तो इसी के साथ ये हमारा आज का लेक्चर ख़त्म हुआ बच्चों, ठीक है। अगर पसंद आए तो कमेंट कीजिए, कोई क्यूरी तो कमेंट ज़रूर बताइएगा, अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you बच्चों।